आईए रूप करते उत्र प्रिदेश की खबरों की ओर उत्र प्रिदेश के जालों में होली को लेकर एसपी सड़कों पर उत्रें इस दोरान एसपी ने पेरामिलिटरी फोर्स के साथ नगर का प्रहमन कर सुरक्षा वेवस्ताव का जायजा लिया वहीं एसपी ने बताया कि होली को लेकर असमेदन शील जगों पर पुलिस फोर्स सेनात रहेगी और जनपत में 1150 जगों पर होली का दहन किया जाएगा साथ ही पुलिस ने बताया कि होली का दहन को लेकर पुलिस पूरी तरह से मुस्तेद रहेगी अगामी तिवारों के दिरिश्टीगर्द पुलिस फोर्स पूर्वूप से सतर्ख है और उसी के क्रम में चनपग में सभी ठाना चेत्रों में फ्लैग मार्चिस किये जा रहे है और मेरे द्वारा अज कि अग़िया है इसके साथ यहां पर फ्लैग मार्च किया है वह रही है और परसो रण के लगाए जो इसको लेकर रूद रखाया है जोनल सेक्टर स्कीम लाबू कर दी गई है एक्स्ट्रा की वार्टी गई गई खास इस्थानों पे यो हमारे हॉट स्पॉट्स रहेंगे रात तक तो हम लोग पूर्ण रूप से सजग हैं और बहुत ही अच्छे से सकुषल अच्छे तरीके से जैसे पिसले बर्श हुआ था उसी तरीके से हम लोग भूदी का दिवार सकुषल संपन करा है सर्क कितनी जगह पूरे जिली में हूल का देहन क्यों ना है हूल का देहन साड़े 1100 स्थानों पर किया जाता है इसके अतरे कुछ शोबा यात्राएं भी हैं अब हम कुछ मेले भी चल लोए हैं तो और अन्य कारिक्रम भी हूली के अफसरफर हो रहा है तो उनको लेकर भी हम उत्रब्रिदेश के जालोन जिले में अब पुलिस करमी शराप के नशे में गाड़ी दोडाने लगे हैं इसी कड़ी में कोच नगर में शराप के नशे में धूत सकारप्यों सवार पुलिस करमी ने कुलफी बेचने वाले युवक को जोड़ता टक्कर मार दी इस हासे में युवक घंबी रूप से घायल हो गया उसका पेर फ्रेक्चर हो गया वहीं टकर के बाद भाग रहे पुलिस कर्मी को लोगों ने दोड़ कर पकड़ लिया और घायल को घंबीर हालत में अस्पताल में भरती कराया गया बताया जा रहा है के शरावी पुलिस कर्मी अबेशुकला केलिया थाने में डायल 112 में तेना थे पिलाल पुलिस ने आला अधिकारियों से इस मामले में आगे की कारवाई कर रहे है उत्रप्रिदेश की खबरों में फिलाल इतना ही फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए बने रहे श्री महा का लोग टीवी के साथ